मैं नीटू आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel Market Yaatra में। दोस्तों इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं कि 30 अगस्त यानी कि मंगलवार को निफ्टी बैंक निफ्टी किस साइड मोमेंटम कर सकते हैं, कौन से लेवल पर आप प्रॉफिटेबल ट्रेड ले सकते हो, टारगेट एंट्री स्टॉप लॉस सब कुछ हम डिस्कस करेंगे। तो वीडियो को अंत तक देखना ताकि आपको कुछ नया सीखने को मिले और कल आप एक प्रॉफिटेबल ट्रेड ले सको। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। बैंक निफ्टी का हमने चार्ट ओपन कर लिया है पहले और 15 मिनट का टाइम फ्रेम है जो कि इंट्राडे के लिए बेस्ट होता है। ट्रेडिंग व्यू की दोस्तों ये एप्लीकेशन है। लास्ट टाइम दोस्तों हमने डिस्कस किया था कि market heavy gap down open हो सकती है क्योंकि ग्लोबल मार्केट नेगेटिव थी। शायद आप और मैं ही दोस्तों ऐसे होंगे यूट्यूब पे या फिर इस लाइन में शेयर मार्केट में कि भाई हमने बुलिश का सोचा था कि मार्केट अगर हमने बिल्कुल क्लियर डिस्कस किया था, आप लास्ट वाली वीडियो जाके देख सकते हो कि जैसे ही नीचे एक पॉजिटिव कैंडल बनती है मार्केट रिकवरी कर सकती है और हमें एक बहुत अच्छा ट्रेड भी मिला, हम उसकी भी उसके बारे में भी डिस्कस करेंगे। जैसे ही दोस्तों ये पंद्रह मिनट की कैंडल एक बनी और इसके ऊपर जैसे ही हाई ने इसने क्रॉस किया, हमको कम से कम आराम से 300-400 पॉइंट की रैली देखने को मिली बैंक निफ्टी में। और फिर सारा दिन मार्केट एक ही रेंज में साइडवेज रही और कहीं ना कहीं ऊपर की साइड ही प्राइस सेक्शन बना के बंद हुई है। सेम टू सेम निफ्टी में भी था, उसका भी डिस्कस करेंगे। अब दोस्तों कल क्या हो सकता है, कल के लिए दोस्तों बिल्कुल सिंपल एनालिसिस है। जो बॉक्स मैंने आपके लिए बना के रखा है ये बैंक निफ्टी में सेम टू सेम ऐसा ही निफ्टी में बनेगा। ऐसा बॉक्स आप अपने चार्ट के अंदर बना लीजिए और सिंपल सा एनालिसिस रहेगा। मान लीजिए बैंक निफ्टी फ्लैट ओपन होती है, सबसे बढ़िया ट्रेड आपको तभी मिलेगा जब बैंक निफ्टी अगर फ्लैट ओपन हो और फ्लैट ओपन इस बॉक्स के अंदर ओपन हो जाए। मान लीजिए ये बॉक्स जो बना है इसके अंदर अगर बैंक निफ्टी ओपन होती है कल, ओपन होने के बाद अगर हाई क्रॉस करती है, ये आज का हाई जैसे ही क्रॉस होता है, क्रॉस होते ही दोस्तों आपको कॉल साइड नहीं बैठना है। एक चीज़ का ध्यान रखिए, आपको कब कॉल साइड बैठना है, जब मार्केट यहाँ पे या तो टाइम स्पेंड किया, फ्लैट ओपन हुई, फ्लैट ओपन होने के बाद यहाँ पे टाइम स्पेंड करके ब्रेकआउट दिया तो आप डायरेक्टली कॉल साइड जा सकते हो। पचास साठ पॉइंट का एसएल रहेगा, वन इंस्टीट्यूट आपका टारगेट हो जाएगा। लेकिन अगर डायरेक्टली मार्केट क्रॉस करते तो आप प्राइस एक्शन बनने का वेट जरूर करना। क्रॉस होने, मान लीजिए यहाँ पे फ्लैट ओपन हो गया, क्रॉस किया, उसके बाद थोड़ा सा फिर से रिटेस्ट करने के लिए आई और फिर से अगर मार्केट दो हाई को तोड़ रही है, दिन के हाई को फिर से प्राइस एक्शन बना रही है, तो पचास साठ पॉइंट का एसएल डाल के वन इंस्टीट्यूट आपका टारगेट हो जाएगा, आप कॉल साइड बैठ सकते हो। और same to same put side रहेगा दोस्तों। मान लीजिए पुट साइड फ्लैट ओपन हुई मार्केट, फ्लैट ओपन होने के बाद अगर मार्केट ने इस, इस दिन का लो, ये लो तोड़ा, यानी कि अड़तीस हज़ार दो सौ के नीचे, दो अड़तीस हज़ार एक सौ अस्सी के नीचे अगर बैंक निफ्टी डायरेक्ट निकले तो प्राइस एक्शन बनने का वेट करना। अगर यहाँ पे टाइम स्पेंड करके ब्रेक डाउन देती है तो फिर आपको प्राइस एक्शन करने का वेट नहीं करना बनने का। फिर आपको क्या करना, पचास साठ पॉइंट का एसएल डालना है, वन टू आपका टारगेट हो जाएगा, आप पुट साइड बैठ सकते हो। पहला टारगेट दोस्तों आपका पुट साइड केवल ये रहने वाला है, सैंतीस हज़ार नौ सौ पचास का आपका पुट साइड पहला टारगेट रहने वाला है। जब अड़तीस हज़ार एक सौ अस्सी के नीचे प्राइस एक्शन अगर बैंक निफ्टी बनाती है तो, ठीक है। मान लीजिए गैप अप और गैप डाउन ओपन हो जाए दोस्तों, ऐसे में आप कैसे मार्केट को हैंडल करोगे? सेम टू सेम आज वाली स्ट्रेटेजी रहेगी हमारी। मान लीजिए गैप डाउन है, हैवी गैप डाउन ओपन होता है 50 की मूविंग एवरेज के आसपास, इस एरिया में अगर gap down, gap sorry gap up open होता है और गैप अप ओपन होने के बाद एक बुलिश कैंडल बन जाती है पहली 15 मिनट की, और 10 बजे के आसपास टाइम स्पेंड करके या फिर इसको ब्रेकआउट दे रही है, दिन के हाई को ऊपर निकाल रही है बैंक निफ्टी, हल्का प्राइस सेक्शन बनना है या फिर टाइम स्पेंड करके ब्रेकआउट हो रहा है, 50-60 पॉइंट का एसएल डालेंगे, वन स्टॉप का टारगेट होगा, हम कॉल साइड बैठ जाएंगे। अगर गैप अप ओपन होने के बाद दोस्तों नेगेटिव कैंडल बन जाती है और नेगेटिव कैंडल बनने के बाद दिन का लो ब्रेक होता है, प्राइस एक्शन नीचे की साइड बढ़ रहा है या फिर मार्केट टाइम स्पेंड करके ब्रेकडाउन दे रही है, 50-60 पॉइंट का एसएल रहेगा, वन टू आपका टारगेट होगा, आप पुट साइड बैठ सकते हो। अब दोस्तों गैप डाउन ओपन हो जाए, ऐसी सिचुएशन में आप क्या करोगे? मान लीजिए इस किसी रेंज में अगर गैप डाउन ओपन होती है, देखिए इस, इस लेवल को दोस्तों याद रखना, सैंतीस हज़ार नौ सौ अस्सी का लेवल है, 970 का 80 के बीच का लेवल है। अगर यहाँ पे गैप डाउन ओपन होके और एक बुलिश कैंडल मान लीजिए बन जाती है और फिर दिन का हाई ब्रेक होता है, प्राइस एक्शन बनता है, तो आपको कॉल साइड ही जाना है, ठीक है। 50-60 पॉइंट का दिन का लो हम स्टॉप लॉस डालेंगे और 80-90 पॉइंट का हमारा टारगेट हो जाएगा। अगर दोस्तों गैप डाउन ओपन होके सैंतीस हज़ार नौ सौ अस्सी के नीचे निकल, मान लीजिए गैप डाउन ओपन हुई, प्राइस एक नेगेटिव कैंडल बनी और फिर दिन का लो टूटा और प्राइस एक्शन बनता है सैंतीस हज़ार नौ सौ अस्सी, नौ सौ पचास के आसपास, या फिर यहाँ पे टाइम स्पेंड करके सैंतीस हज़ार नौ सौ अस्सी के लेवल को अगर ब्रेक करती है डाउन साइड मार्केट तो आपको पुट साइड जाना है, 50-60 पॉइंट का एसएल रहेगा, वन टू आपका टारगेट हो जाएगा। दिन के हाई को आप एसएल लगा लीजिए और जो 15 मिनट की जितने साइज की 15 मिनट की कैंडल अगर बड़ी बन जाए तो उसी साइज का आप नीचे टारगेट प्लान कर सकते हो पुट साइड बैंक निफ्टी में। अब दोस्तों आपको एक चीज़ बताता हूँ, कल क्या था, आप कल की वीडियो जरूर देखना भाई, एनालिसिस वाली वीडियो जो कल की थी, आज की हमने जो एनालिसिस की थी जिस वीडियो में हमने सैटरडे को वो वीडियो डाली थी, उसमें दोस्तों शायद आप और मैं ही बुलिश थे मार्केट में गैप डाउन ओपन होने के बाद, वरना दोस्तों मैं कल मतलब हैरान हो गया भाई, यूट्यूब पे मैंने बहुत सारी वीडियो देखी, जिन लोगों के ना मिलियंस मिलियंस सब्सक्राइबर हैं यूट्यूब पे, लाखों में सब्सक्राइबर हैं, वो लोग क्या बोल रहे हैं कि मार्केट में आपको कॉल साइड नहीं बैठना है, मार्केट क्रैश हो जाएगी, ये हो जाएगा, अमेरिका की फेड की ये न्यूज़ आई है। भाई मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ, दूसरे देश की मार्केट की वजह से अपनी मार्केट केवल गैप अप और गैप डाउन हो सकती है। बीच के अंदर जो मार्केट चलेगी, जो बीच के अंदर मार्केट चलेगी वो अपनी मार्केट अपने देश के अनुसार, देश की कंपनी, देश की अर्थव्यवस्था के और देश के रिटेल इन्वेस्टर और एफ की वजह से चलने वाली है। तो आप दूसरे देश की मार्केट को देख के मत बियरिश बुलिश हुआ करो भाई। मुझे ना बहुत हैरानी हुई कल देख के, ऐसे ऐसे लोग जिनके लाखों सब्सक्राइबर हैं वो लोगों को ऐसे बोल रहे हैं कि मार्केट गई, ये गया, वो गया, और उसके नीचे ना बहुत सारे लोगों ने है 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 कमेंट कर रखी है, भाई आप ये, आप तो ये हो, आप तो ज्ञाता हो, ये मतलब अपने साथ धोखा कर रहे हो भाई। जो लोग कमेंट करें ना उन लोगों की वीडियो के नीचे जाके, वो अपने साथ धोखा कर रहे हो। सभी को लॉस हुआ होगा आज, टोटली लॉस। क्यों? क्योंकि गैप डाउन में मार्केट गैप डाउन ओपन होते ही सभी पुट साइड बैठे होंगे, सभी टोटली पुट साइड बैठे होंगे जो उन लोगों की वीडियो देख के बैठे हैं। और सभी को कितना भयंकर, अगर भाई रिकवरी दिखाऊं ना आपको, एक मिनट रुकिए मैं आपको रिकवरी दिखाता हूँ, गैप डाउन नीचे से लेके ऊपर तक की आज की रिकवरी भाई देख लो, 460 पॉइंट की रिकवरी है। कपड़े फाड़ दिए होंगे जिन लोगों ने, जो लोग बुली बियरिश थे कल मार्केट में। भाई गैप डाउन ओपन हुई, इसका मतलब ये थोड़ी कि अब गिरती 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 जाएगी। कुछ अपनी तरफ से एनालिसिस किया करो लॉजिक के साथ। आप लोगों को भाई मैंने सिखाया था उस वीडियो में। खैर आप जो मुझसे जुड़े, इस चैनल से जुड़े भाई, उनको तो मैं नहीं बोल रहा क्योंकि वो तो मेरे प, मुझे पता साथ चलते हैं, लेकिन उन लोगों का सोचो दोस्तों जो लोगों लाखों फॉलोवर हैं, उनके ऊपर ट्रस्ट करते हैं, उन लोगों के वीडियो के नीचे हाँ हाँ कमेंट करते हैं ये वो, आप भाई अपने साथ धोखा कर रहे हो। अब आपको एक चीज़ दिखाता हूँ, वो लोग क्या करते हैं। अब डाउ जोन्स देखिए, उन्होंने क्या किया, सिंपली उन्होंने ये देखा कि डाउ जोन्स ओपन होता है, ओपन होने के बाद भाई साहब नीचे ही गिरता जाता है, नीचे ही गिरता जाता है। सेम टू सेम नकल कर ली अपनी कि भाई अपनी मार्केट भी ऐसे ही जाएगी। अब एक बात बताओ, इसको कैप्चर करो, ये मूव है डाउ जोन्स का। एक मिनट रुकिए, मैं आपको लाइन लगा के दिखा देता हूँ, वही लाइन फिर अपनी बैंक, ये है डाउ जोन्स का मूव, कोई प्राइस एक्शन नहीं बनाया, सीधा खुला और मारूबुजू कैंडल बनाई है नीचे की साइड। और अब मैं आपको अपनी दिखाता हूँ बैंक निफ्टी, रुकिए बताओ अपनी मार्केट गैप डाउन ओपन होके गई है क्या? ऐसे उल्टी चली है मार्केट, बल्कि क्यों चली है भाई? कुछ स्ट्रेंथ होगी अपनी मार्केट में, कुछ लॉजिक समझा करो भाई। ऐसे थोड़ी किसी की भी सुन के लाखों फॉलोअर हैं, इसका मतलब ये नहीं कि वहीं ज्ञाता है भाई मार्केट के। पिछली बार वो लोग जब बैंक निफ्टी, मैं आपको दिखा देता हूँ भाई प्रूफ के साथ, मंथली एनालिसिस की वीडियो आप जाके देख लीजिए, इसी चैनल पर मिल जाएगी आपको। पिछले जब मार्केट देखो यहाँ पे थी, यहाँ पे थी जब मार्केट इस लेवल पे थी, इस तारीख की जून जुलाई की वीडियो जाके देखे मंथली वाली, क्या बोला था, डब्ल्यू पैटर्न बन रहा है, मार्केट बुलिश होने वाली है, इस लेवल पे बोला था। और इसी लेवल पे वो लोग क्या बोल रहे थे कि गई मार्केट, ये नहीं रुकने वाली है, ये नहीं होगा, वो होगा। मतलब उन्होंने आपको पोजीशन, ऐसे लोगों को ना उन्होंने पोजीशन नहीं बनाने दिया भाई। इस लेवल पे उन्होंने पोजीशन नहीं बनाने दिया लोगों को कि आप पोजीशन बना लो आपको प्रॉफिट होगा। वो लोग क्यों डराते रहे कि भाई मार्केट और नीचे जाएगी, ऑल बारह हज़ार निफ्टी चली जाएगी, चौदह हज़ार, उनतीस हज़ार बैंक निफ्टी चली जाएगी, चली गई भाई उनतीस हज़ार, है। अब मार्केट इतना बड़ा मुंह दे चुकी है, अब वो लोग बोल रहे हैं, अब मान लीजिए इतना बड़ा मुंह देने के बाद मार्केट अगर यहाँ पे छत्तीस हज़ार पे आ जाती है, फिर वो लोग बोलेंगे कि बोला था ना मार्केट गिरेगी। अरे भाई क्या मतलब है गिरेगी, यहाँ पे आपने बोला था गिरेगी तैंतीस हज़ार से, तैंतीस हज़ार से चालीस हज़ार के आसपास मार्केट चली गई, फिर ऐसा थोड़ी है कि अब सीधा बावन हज़ार चली जाएगी, हैं? गिरे तो गी, कभी ना कभी तो गिरेगी, ऐसा थोड़ी चलती जाएगी। तो क्या मतलब है आपका? अब आप, अब वो लोग बोल रहे हैं कि बोला था ना मार्केट गिरेगी, यहाँ पे बोला था भाई आप लोगों ने मार्केट गिरेगी, यहाँ से मार्केट स्ट्रेच हो चुकी थी भाई, प्रॉफिट बुकिंग आनी लाजमी है, ठीक है। तो भाई कभी भी नेगेटिव मत होइए मार्केट को लेकर। मैं ये नहीं, मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि मार्केट पचास हज़ार जाएगी या फिर मार्केट कल ही ऊपर भाग जाएगी। मैं लॉजिक के साथ आपको कुछ समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। मैंने आपको कल लॉजिक के साथ आपको एक चीज़ बताई थी, दिन का, एक दिन का और वीकली टाइम फ्रेम लगा के कि भाई इसके नीचे जब मार्केट निकलती है, इसके नीचे जब मार्केट निकलेगी यानी कि सैंतीस हज़ार पाँच सौ चार सौ के नीचे जब मार्केट निकलेगी तभी आपको बियरिश होना, इससे पहले बियरिश मत हो जाना, ठीक है। तो भाई क्या समझाऊं इससे अच्छा तो, और इस, और हमने ऐसी बात नहीं प्रॉफिट लिया है। एक मिनट रुकिए, टेलीग्राम देखिए हमने आज क्या किया भाई, मैं, मैं, मैंने साफ साफ बोला था आपको कि मैं तो भाई बुलिश हूँ, अगर गैप डाउन ओपन हो कहीं पे हो मैं तो बुलिश हूँ, आज मार्केट में रिकवरी करेगी। मैंने आपको ये भी बोल रखा है, आज, आज के सुबह के व्यूज में भी बोल रखा है कि पुट साइड जाने की सोचें। देखिए लो एंड लो का फॉर्मेशन बनने के बाद ही पुट साइड जाने की सोचें, उससे पहले इंतजार करें। अगर रिकवरी दिखाई दे तो जो मुश्किल है, रिकवरी दिखाई मुश्किल लेकिन नामुमकिन नहीं है, तो ज़्यादा मात्रा में ट्रेड ना करें, ठीक है। मैंने क्लियर कट बोला था आपको टेलीग्राम पे। और फिर हमने स्टडी कौन सी ली पेपर ट्रेड के लिए, अड़तीस छह सौ का सी लिया एक सौ अस्सी दो सौ के बीच में और दो सौ तैंतालीस पॉइंट का हाई, भाई चालीस पचास पॉइंट मिल गए, आराम से मिल गए चालीस पचास पॉइंट। ये देख लीजिए आपको इस लेवल पे हमने ये पंद्रह मिनट की कैंडल को देख के ही जैसे हमने प्लानिंग किया था ऐसे ही हमको चालीस पचास, भाई ऐसी मार्केट में हमको चालीस पचास पॉइंट मिल गए। और निफ्टी में हमको बीस, चालीस पचास पॉइंट हमको निफ्टी में ही मिले, उसके दुगने कर लीजिए बैंक निफ्टी में, क्योंकि देखिए निफ्टी में दिखा देता हूँ कितनी बढ़िया रिकवरी है निफ्टी में, बैंक निफ्टी से बहुत बढ़िया है। तो ऐसी रिकवरी, ऐसी मार्केट, इतनी खराब न्यूज़ में ही मार्केट रिकवरी करे तो भाई कुछ तो सोचो, हैं। जब तक सैंतीस पाँच सौ के नीचे नहीं जाएगी तब तक हम बियरिश नहीं होंगे, सीधी बात। कभी भी रिकवरी कर सकती है, जहां पे भी सैंतीस पाँच सौ से ऊपर मार्केट खुलेगी कभी भी रिकवरी कर सकती है, ये बात याद रखना आप आगे के लिए भी। मत देखो भाई दूसरों को मत देखो, खुद के दम पर एनालिसिस करना सीखो। और अभी तक दोस्तों आप अगर ऐसे ही व्यू चाहते हो, मेरा सपोर्ट करना चाहते हो, देखिए मैं यहाँ पे पीसीआर डेटा वगैरह सब कुछ आपको डे टू डे मार्केट में अपडेट करता रहता हूँ, चलती हुई मार्केट में। आज मैं थोड़ा सा बिजी था इस वजह से ज़्यादा अपडेट नहीं दे पाया, ठीक है, लेकिन मैं आपको अपडेट, आप टेलीग्राम पे वीडियो डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, आप टेलीग्राम पे जाके ज्वाइन कर सकते हो ओरिजिनल चैनल, चैनल पर, या फिर कमेंट में पिन कर दूंगा टेलीग्राम का लिंक। नहीं, नहीं लिंक काम कर रहा तो टेलीग्राम पे जाके सर्च कीजिए Market Yaatra Official से। एक चीज़ याद रखिए, इस लोगों से, इस नाम से आपको बीस तीस फेक चैनल मिल जाएंगे, किसी को ज्वाइन मत कर लेना, इससे भी ज़्यादा सब्सक्राइबर हैं उनके, बोट सब्सक्राइबर हैं केवल एक महीने में बने हुए। लेकिन पहचान क्या है, अपनी पोस्ट पे व्यू देखिए कितने बढ़िया व्यूज आते हैं, तीस हज़ार, बत्तीस हज़ार, तैंतीस हज़ार ऐसे व्यू मिलेंगे। सब कुछ हिंदी में क्लियर लिखा हुआ मिलेगा, कोई पेड ग्रुप का प्लान नहीं मिलेगा क्योंकि मेरा कोई पेड ग्रुप नहीं है, कोई कॉल टिप्स का प्लान नहीं मिलेगा। सिंपल सा ग्रुप है, आप जाके ओरिजिनल चैनल को ज्वाइन कर सकते हो, सब्सक्राइबर को ध्यान में रख के, और आप ज्वाइन कर सकते हो सर्च करके, ठीक है। चलिए अब निफ्टी देख लेते हैं। निफ्टी का भी दोस्तों सिंपल सा एनालिसिस रहने वाला है, बॉक्स बनाया हुआ है, बना लीजिए चार्ट में। फ्लैट ओपन हुई, जैसे ही आज का हाई क्रॉस होके प्राइस सेक्शन बना, बीस तीस पॉइंट का एसएल डालिए, वन टू आपका टारगेट हो जाएगा। पहला टारगेट आपका सत्रह हज़ार पाँच सौ या फिर चार सौ पचास का रहने वाला है, ठीक है। अगर मान लीजिए गैप अप ओपन होती है और नेगेटिव कैंडल बनती है, गैप अप ओपन होने के बाद दिन का लो ब्रेक हुआ, वेट कीजिए। गैप अप और गैप डाउन ओपन जब भी मार्केट होती है वेट कीजिए, ठीक है। वेट करने के बाद जिस साइड प्राइस सेक्शन बने उसी साइड जाइए। मान लीजिए गैप अप ओपन होगी भाई, गैप अप ओपन होने के बाद यहाँ से टाइम स्पेंड किया और ब्रेक डाउन हो रहा है, दिन का लो ब्रेक हो रहा है, बीस तीस पॉइंट का एसएल डालिए, दिन का लो, दिन का जो हाई है एसएल डालिए, वन टू आपका टारगेट हो जाएगा। लेकिन अगर गैप अप ओपन होके दोस्तों बुलिश कैंडल बन जाती है, फिर टाइम स्पेंड करती है। पीसीआर डाटा को देखिए साथ में, मैं ये नहीं बोल रहा हूँ इसी वीडियो के अनुसार चलिए, साथ में पीसीआर डाटा को देखिए। अगर ब्रेकआउट देके प्राइस सेक्शन ऊपर की साइड बनना है, पचास साठ बीस तीस पॉइंट का एसएल डालिए, वन शॉट आपका टारगेट हो जाएगा, हम कॉल साइड बैठ जाएंगे। पीसीआर डाटा के लिए आप टेलीग्राम पे फॉलो कर लीजिए। अगर आपको ये लगता है कि भाई हम नहीं देख पाएंगे, कैलकुलेट नहीं कर पाएंगे, मैं आपको टाइम टू टाइम अपडेट करता रहता हूँ। बियरिश कब होना है निफ्टी में? बियरिश होना जब सत्रह हज़ार दो सौ अस्सी से नीचे निकले, प्राइस सेक्शन बनाए। मान लीजिए इस किसी रेंज में अगर एक कैंडल ऐसी बनी, फिर दूसरी कैंडल ऐसे बन के ऊपर जाके प्राइस सेक्शन बना रही है, तो बीस तीस पॉइंट का एसएल डालिए, वन इस टू आपका टारगेट है। पहला टारगेट भाई सत्रह हज़ार एक सौ साठ का ही रखना है, ये टारगेट आपको पहला रखना है। इसके नीचे जाए तभी क्वांटिटी ऐड करनी है, उससे पहले क्वांटिटी ऐड नहीं करनी है। पहला टारगेट जल्दी प्रॉफिट बुक करना, पुट साइड पहले ही बोल रहा हूँ, पुट साइड जल्दी प्रॉफिट बुक करना। और दोस्तों मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि मार्केट भाई यहाँ से बावन हज़ार जाएगी, मैं बुलिश हूँ मार्केट में, नहीं, न्यूज़ है, इफेक्ट हर जगह पे पड़ेगा, हर देश की मार्केट पे पड़ेगा, लेकिन ऐसे नहीं होता है जैसे लोग बोल रहे हैं, ठीक है ना। तो वो उसका कोई स्टैंडर्ड लेवल होता है, अपने खुद के दम पर एनालिसिस कीजिए। जरूरी नहीं है कि डाउ जोन्स से एक हज़ार पॉइंट गिरा तो अपनी बैंक निफ्टी डेढ़ हज़ार पॉइंट गिरेंगी, नहीं भाई ऐसा नहीं है। नहीं इफेक्ट पड़ेगा, हो सकता है मार्केट डाउन साइड चली जाए, लेकिन इतनी ज़्यादा नहीं जाने वाली जितने चिल्ला चिल्ला कर लोग बोल रहे हैं। आज ही बता रहा हूँ आप सभी को, इतनी ज़्यादा नहीं जाने वाली है। हो सकता है एक डेढ़ हज़ार पॉइंट नीचे चली जाए, एक हज़ार पॉइंट नीचे चले जाए, डेढ़ हज़ार चली जाए, पैंतीस हज़ार छत्तीस हज़ार को लेवल को टच कर, लेकिन आपके लिए अपॉर्चुनिटी तो है ना, वो स्टॉक आपको सस्ते मिलेंगे। और एक चीज़ आप नोटिस करना, आज मार्केट भले ही कितनी गैप डाउन हो, स्टॉक के अंदर गिर-, गिरावट नहीं थी, सभी स्टॉक के अंदर मामूली सी गिरावट थी जो दोपहर तक सारी रिकवर हो, हो चुकी है।
हल्की फुल्की बाकी बची है, क्या पता कल हो जाए। तो आपको पुट साइड निफ्टी में कब जाना, जब 17,280 से किसी भी हालत में मार्केट निकल के प्राइस एक्शन बनाती है। गैप डाउन अगर ओपन होती है इस किसी रेंज के आसपास, याद रखना गैप डाउन ओपन होती है दो सत्रह एक सौ साठ के आसपास और बुलिश कैंडल बन जाए तो 10 बजे तक का वेट करना, पीसीआर डाटा चेक करना, पीसीआर डाटा के साथ, और अगर दिन का हाई ब्रेक करे, पीसीआर डाटा पॉजिटिव है तो हम कॉल साइड जाएंगे। पहला टारगेट ये रहेगा 17,280 का, यानी कि सौ डेढ़ सौ पॉइंट एक शार्प रिकवरी दे सकती है बैंक निफ-, सॉरी निफ्टी। अगर गैप डाउन ओपन होकर रिकवरी कैंडल बनाती है, पॉजिटिव कैंडल बनाती है, तो पहला टारगेट आपका ये रहेगा। बीस तीस पॉइंट का दिन का लो एसएल डालिए, वन टू आपका टारगेट हो जाएगा। अगर गैप डाउन ओपन हो गया दोस्तों, नेगेटिव कैंडल बन जाए इस टाइप की और दिन का लो और ये लो ब्रेक करती है, गैप डाउन ओपन होने के बाद ये 17,160 का लो अगर ब्रेक होता है तो फिर 17,000 के लेवल आपको इंट्राडे में देखने को मिल सकते हैं। दिन का हाई एसएल डालिए, वन टू आपका टारगेट हो जाएगा, अस्सी नब्बे पॉइंट का टारगेट हो जाएगा और बीस तीस पॉइंट का एसएल डालिए, चाल-, चालीस पॉइंट का डालीजिए, इससे ज़्यादा की जरूरत नहीं है। अगर इसके नीचे निकल के प्राइस सेक्शन बनाए या फिर यहाँ पे टाइम स्पेंड करके दोपहर बाद ब्रेक डाउन दे, तभी आपको ट्रेड करना है। एक चीज़ याद रखना दोस्तों, ट्रेडिंग आपको दोपहर बाद मिले चाहे, ट्रेड तभी करें जब आपको पिक्चर क्लियर दिखे। ये नहीं है कि खुलते ही मार्केट में घुस गए। मैं टेलीग्राम पे देता हूँ भाई, क्योंकि मैं प्रैक्टिस करवा रहा हूँ सभी की, मैं खुद भी करता हूँ प्रैक्टिस। मैं इस चीज़ में कॉल टिप्स मत लीजिए उनको, मेरा तो काम है भाई आपको सिखाने का, मैं तो सिखा रहा हूँ। और किस लेवल का सीख रहे होगे भाई आप वीडियो, कल की वीडियो, आज वाले एनालिसिस की वीडियो जरूर देखना जो सैटरडे को डाली थी, उसमें बहुत सारी चीज़ें बताई थी मैंने सभी टाइम फ्रेम में, वो मतलब एक दिन के एक हफ्ते के टाइम फ्रेम में लगा के आपको बताया था कि कैसे हो सकता है और ये रिकवरी क्यों आ सकती है। वीडियो ज़रूर देखना जाके, आप, आपको बहुत कुछ नॉलेज मिलने वाली है, लॉजिक के साथ समझाया था। तो आशा करता हूँ आपको पसंद आई होगी वीडियो, और ये वीडियो भी आपको पसंद आती है। और क्या आपकी राय है दोस्तों, कमेंट करके ज़रूर बताना। मैं हर एक बंदे का कमेंट पढ़ता हूँ, मुझे बहुत ज़्यादा खुशी होती है, सच में बोल रहा हूँ, बहुत ज़्यादा खुशी होती है, क्योंकि एक भी नेगेटिव कमेंट नहीं है। और अगर कोई छुट्टा मुट्टा कोई एडवाइजरी दूसरा आके कोई जलकंड जो होता है वो को नेगेटिव कमेंट करता है, तो मेरे जो स्टूडेंट हो और आप सभी उसको, मुझे पता है, उसी टाइम जवाब दे देते हो। क्योंकि भाई अपनी एनालिसिस आप अल-, थोड़ी सी अलग तरह से है, जो मैं आपको हर बार सिखाने की कोशिश करता हूँ। मैं खाली एनालिसिस नहीं कर रहा हूँ इन वीडियो में, आपको सिखाने की कोशिश करता हूँ कि एनालिसिस करते कैसे हैं लॉजिक के साथ, ठीक है। तो वीडियो को दोस्तों लाइक ज़रूर करना, एक प्यारा सा कमेंट छोड़ के जरूर जाना, और अपना कीमती समय निकाल के वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, वीडियो के नीचे लाल रंग में सब्सक्राइब बटन, उस पर उस पर ओके करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में घंटे के निशान को जरूर दबाइएगा ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। खाली निफ्टी बैंक निफ्टी की वीडियो नहीं डालता हूँ भाई, स्ट्रेटेजी भी सिखाता हूँ स्टॉक मार्केट की और स्टॉक इक्विटी की, ऑप्शन की, सब स्ट्रेटेजी आपको यहाँ पे सिखाने की कोशिश करता हूँ इस चैनल पे फ्री ऑफ कॉस्ट। और लोगों की जल क्यों रही है भाई, क्योंकि उनके पेड कोर्स की चीज़ें पेड कोर्स में भी नहीं बताते, ऐसी चीज़ें मैं आपको फ्री में सिखाता हूँ यहाँ पे, इसलिए जल रही, इसलिए पीछे पड़े हैं कुछ लोग।
तो आप सब जब तक मेरे साथ हो भाई कुछ नहीं होने वाला अपना, ठीक है, अपन ऐसे ही चलते रहेंगे मस्त हाथी की तरह, ठीक है। तो thank you भाई, मिलते हैं कल एक न्यू वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय। अपना कीमती समय निकाल कर वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। भगवान करे आपका दिन शुभ रहे। Thank you, जय हिंद।